दूसरा मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए अंगुली डालने से भी अंगुली नहीं जाएगा और यहाँ पे भी रिंकल नहीं है, यहाँ पे भी रिंकल नहीं है, यहाँ पे भी रिंकल नहीं है और यहाँ पे भी रिंकल नहीं है, कहीं पे भी। पतली शोल्डर ब्लाउज बनाने में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको समस्या आती है कि वो शोल्डर जो है उतर जाता है साइड में, या उनकी नेक की चौड़ाई ठीक कटिंग नहीं होती है, या आर्म होल कटिंग करने में दिक्कत होता है, क्योंकि स्लीवलेस होता है तो उसमें जजमेंट नहीं मिलता है। बहुत सारे लोग हैं और इसी डर से वो पतली शोल्डर ब्लाउज ग्राहक से लेते नहीं हैं या तो बनाते नहीं हैं, ठीक है। तो आज की वीडियो इसी के लिए कंप्लीट है, इसमें आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाला है, मेजरमेंट से लेकर कटिंग से लेकर और stitching करने तक पूरी जानकारी आपको क्लियर हो जाएगा, ताकि आपको कहाँ कहाँ पे मिस्टेक हो रहा था वो सारे डाउट्स आपको क्लियर हो जाएंगे अगर आप वीडियो को अंत तक देखते हैं, ठीक है। तो, तो सबसे पहले इसमें जो मेजरमेंट करेंगे वो शोल्डर की मेजरमेंट करेंगे और आपको भी इसी तरीके से मेजरमेंट करना है, ठीक है। कम ज़्यादा जो है वो कटिंग करते टाइम हम बताएंगे कि कहाँ पे कम होगा और कहाँ पे ज़्यादा होगा। अभी जितना मेजरमेंट आएगा पूरा हम लिखते चलेंगे, ओके। तो इसमें जो हमारा शोल्डर है वो 15 इंच आ रहा है, तो हम 15 इंच सबसे पहले शोल्डर लिख देंगे। उसके बाद दूसरा जो हमारा काम है वो लंबाई मेजरमेंट करना है। लंबाई आपको जितना लेना है या आपके customer जितना बोलेंगे उतना आपको लेना है। तो लंबाई कहाँ से मापना है, क्योंकि ये स्लीवलेस और शोल्डर पतला है तो इसमें जो शोल्डर आएगा वो यहाँ पे आएगा। देखिए यहाँ पे चौक का जो निशान लगा है ना, यहीं पे आएगा, ठीक है। तो आपको मेजरमेंट भी यहीं से करना है कि उनकी लंबाई कितना चाहिए। अगर ब्लाउज वो यहाँ तक पहने हैं तो पूछ ले कि यहाँ से लंबाई चाहिए या यहाँ से चाहिए, हाँ। तो इसके हिसाब से हम इसमें जो लंबाई रखेंगे 14 इंच रखेंगे और आप आपके हिसाब से रख लीजिएगा। उसके बाद अपर चेस्ट की मेजरमेंट करेंगे। अपर चेस्ट सभी में अलग-अलग हो सकते हैं, कम या ज़्यादा, तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है। इसमें जो है अपर चेस्ट 35 है, लेकिन फुल ब्रेस्ट से अपर चेस्ट आधा से एक इंच कम होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो हम उसके बाद फुल ब्रेस्ट, फुल ब्रेस्ट को यहाँ से मापना है। ये भी 35 ही आ रहा है, लेकिन ये इससे ज़्यादा होता है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद हिप्स यानी कमर की माप लेंगे। इसमें कमर जो है हमारा 30 इंच है, ठीक है। उसके बाद हम मेजरमेंट करेंगे आर्म होल की। तो यहाँ पे हमारा शोल्डर आता है, तो यहाँ लास्ट है, तो हम यहाँ से मेजरमेंट करेंगे आर्म होल की इस तरीके से। आपको अगर किसी महिला की मेजरमेंट कर रहे हैं तो उसमें ज़्यादा आसानी से हो जाएगा मेजरमेंट, ठीक है। तो इसका जो मेजरमेंट आएगा फुल फिटिंग में 16 इंच। अब सबसे मेन पॉइंट समझिएगा, आपको इसमें जो मेजरमेंट करना है बस्ट पॉइंट, ठीक है। तो ब्रेस्ट पॉइंट नापने के लिए आपको यहीं से मापना है, जहाँ पे आपका शोल्डर ख़त्म होता है यहीं से मापना है, इससे थोड़ा सा ऊपर, क्योंकि एक इंच हमारा शोल्डर तैयार होगा तो उसमें मार्जिन के साथ डेढ़ इंच रहेगा और इधर के मार्जिन के साथ दो इंच, ठीक है। तो अब यहाँ से ऐसा मापेंगे, इसमें कितना आ रहा है, नौ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है, लेकिन हम नौ इंच रखेंगे और मार्जिन एक इंच देंगे तो ये अपने आप फिट हो जाएगा, ठीक है। इसी के साइड में हम लिख देंगे ए वाली मेजरमेंट, ये कितना है, सात इंच, दिख रहा है आपको। नेक जो है, नेक आपको यहाँ पे कटिंग करेंगे तो यहीं से मापना है, अगर यहाँ पे रखेंगे तो इसके हिसाब से आपको इसमें चार इंच या साढ़े चार इंच नेक रख लेना है, ठीक है। अब उसमें आप जितना भी रखना चाहे रख सकते हैं, पाँच इंच भी रख सकते हैं, साढ़े पाँच छः इंच भी रख सकते हैं। हम इसमें फ़िलहाल साढ़े चार रख लिखते हैं फ्रंट नेक, और कम ज़्यादा हम बाद में कर लेंगे। बैक की जो नेक है डीप, वो आपके हिसाब से आपको रख लेना है। अब नेक की चौड़ाई जो होती है वो ध्यान से समझिएगा, क्योंकि यहाँ तक तैयार होगा तो हम मेजरमेंट जो करेंगे वो यहाँ तक करेंगे, देखिए यहाँ तक, ठीक है, और इसमें भी यहाँ यहाँ तक, लेकिन हम कटिंग जो करेंगे वो यहाँ से करेंगे। ये जो दिख रहा है ना, ये दोनों जो ज्वाइंट यहाँ से, तो आपको इसी चीज़ को माप लेना है ऐसा करके, ठीक है। कितना आ रहा है, नौ इंच आ रहा है, तो नौ इंच हम लिख लेते हैं नेक की चौड़ाई। हाँ, नेक चौड़ाई नौ इंच हो गया और ये नेक की चौड़ाई आगे पीछे दोनों के लिए हो चुका है। इस गणित को आपको ध्यान से समझ लेना है, इसके बाद आपका जो ब्लाउज है वो परफेक्ट कटिंग ऑटोमेटिक हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ध्यान देना है कहाँ पे, नेक पे। नेक की जो चौड़ाई है वो नौ इंच कितना हुआ, रेडी हुआ है, तो हम कटिंग कितना करेंगे, आठ इंच, यानी एक इंच मार्जिन हो जाएगा, ठीक है ना। आठ इंच ये जो है नेक कटिंग होगा, तब जाके ये होगा नौ इंच, ओके। अब यहाँ पे समझने वाली बात है शोल्डर, तो शोल्डर कितना कटिंग करना है आपको। शोल्डर तो हम जो शोल्डर की पट्टी जो है, पट्टी पतली वाली, वो तैयार करेंगे हम डेढ़ इंच, डेढ़ इंच तैयार करेंगे और उसमें हम बाहर के साइड की आधा इंच की मार्जिन देंगे तो कितना हो जाएगा, दो इंच, ठीक है। दो इंच और इस साइड की मार्जिन आधा इंच, तो अढ़ाई इंच, तो अढ़ाई अढ़ाई कितना हुआ, दोनों साइड का पाँच इंच हो गया और ये आठ इंच, आठ पाँच तेरह इंच, तो शोल्डर की कटिंग हम कितना करेंगे, तेरह इंच, ठीक है। यानी सीधा सीधा समझ लीजिए कि पंद्रह इंच में दो इंच माइनस हो जाएगा, हम कटिंग करेंगे इसको तेरह इंच। सिर्फ इस ब्लाउज के लिए है, सभी ब्लाउज के लिए मेथड नहीं है, ध्यान रखिएगा। अपर चेस्ट, अपर चेस्ट जो है पैंतीस इंच है, तो पैंतीस इंच का चौथा भाग लेंगे, ठीक है, भाग चार करेंगे बराबर, यानी पैंतीस भागा चार, ठीक है, तो eight point seventy five, okay. और इसका भी वही होगा, एट पॉइंट सेवेंटी फाइव, हाँ यानी पौने नौ इंच। तीस है कमर, तो कमर का चौथा भाग हम लेंगे, यानी चार भाग में डिवाइड करके कटिंग करते हैं, उसके लिए ऐसा लिख रहे हैं हम। तो तीस इंच है तो तीस भागा चार यानी सात पॉइंट पचास हो जाएगा, ठीक है, सात पॉइंट पचास यानी साढ़े सात इंच। हाँ, अब आर्म होल सोलह इंच है, ये भी आधा होता है, तो ये दो से डिवाइड करेंगे, बराबर है ना, दो से डिवाइड करेंगे तो आधा आठ इंच होगा, तो आठ इंच हम तैयार करेंगे राउंड में आर्म होल की। अब यहाँ हो गया बस्ट पॉइंट, बस्ट पॉइंट जो है ये वाला बस्ट पॉइंट, ये आड़े वाला है, ये खड़े वाला है, तो बस्ट पॉइंट जो है ये कितना है, नौ इंच, इसको हम दस इंच मापेंगे, ठीक है, दस इंच मापेंगे इसको, और ये सात इंच है तो इसको हम मापेंगे आठ इंच। क्लियर है, आठ इंच, क्योंकि आधा आधा इंच जो है वो मार्जिन चला जाता है, ठीक है। और फ्रंट नेक डीप जो है इसमें हम रखेंगे छः इंच तैयार करेंगे, तो छः इंच, छः इंच नहीं, हम साढ़े पाँच इंच तैयार करेंगे, ठीक है। तो साढ़े पाँच इंच तैयार करने के लिए हमें कटिंग कितना करना है, छः इंच। अब इससे आप कम और ज़्यादा कुछ भी चीज़ ध्यान रखिएगा कि आपको अगर पतला शोल्डर ब्लाउज आप बना रहे हैं तो उसमें आपको अस्तर कंपलसरी लगेगा, तभी आपका ब्लाउज जो है परफेक्ट और फिनिशिंग के साथ बन पाएगा, ठीक है। तो मैंने ये अस्तर लिया है, ये डुपियन कपड़ा है, इसी पे हम बनाएंगे और एक साथ में दोनों कटिंग करेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम बैक के भाग कटिंग करेंगे, तो इसके लिए क्या करेंगे, हम इस कपड़े को नीचे रखेंगे, ऐसा अपने साइड घुमा लेंगे, जो ये हमारा खुला हुआ भाग है डबल फोल्ड करने के बाद, और उसी के साथ हम इसको भी रख लेंगे, देखिए ऐसा, क्योंकि बैग में ओपन है तो बैग हम खुला हुआ भाग अपने साइड रखेंगे। हो गया ऐसा। अब उसके बाद क्या करना है, आपको एक सीधी लाइन ड्रॉ करना है ताकि आपका कपड़ा जो है वो सीधा हो जाए ऐसा, और एक लाइन ऐसा भी आपको ड्रॉ करना है जो ये आई और हुक पट्टी के लिए मार्जिन होगा, ठीक है, क्लियर है ये। अब शोल्डर जो है हमने कितना लिया, तेरह इंच, तो तेरह इंच के आधा कितना होता है, साढ़े छः इंच, ओके। तो साढ़े छः इंच हम यहाँ पे शोल्डर लेंगे, आप इसमें छः इंच भी ले सकते हैं, क्लियर है डाउट, छः इंच भी ले सकते हैं आप। तो ये बैक की भाग है, तो बैक की भाग में आपको क्या करना है, एक इंच एक्स्ट्रा कटिंग करना है, एक इंच कितना, एक इंच। देखिए अब एक क्यों कटिंग करना है वो मैं आगे समझाऊंगा आपको यहाँ तक, क्लियर है। अब हम नेक की चौड़ाई के निशान लाएंगे यहाँ से, कितना, चार इंच, चार के डबल आठ इंच होगा, हो गया। और इसको फिर से हम एक इंच डाउन करेंगे शोल्डर को, यहाँ से डाउन करना है, ध्यान रखिएगा, हाँ ऐसा। तो आर्म होल निकालने के लिए हम गणित से निकालेंगे। हमारा जो चेस्ट है पैंतीस इंच है, तो डिवाइड करेंगे हम छः से, कितना हुआ हमारा पाँच पॉइंट तिरासी हुआ, लेकिन हम इसमें रखेंगे कितना, साढ़े पाँच इंच, ठीक है, साढ़े पाँच इंच रखेंगे यहाँ से, यहाँ से। और ये वाला निशान हमने जो दिया है साढ़े छः पे, इसको भी हम साढ़े छः पे दे देंगे।
और ऐसा निशान लगाएंगे। और यहाँ से जो है, यहाँ से इसको हम ऐसा निशान लगाएंगे। देखिए यहाँ से ऐसा कर देना है आपको, ये ध्यान रखिएगा, ओके। और उसके बाद हम इसको भी ऐसा कर देंगे। ये पहला बैक कटिंग हो रहा है तो ध्यान रखिएगा। अब लंबाई ले लेंगे हम यहाँ से, ठीक है। तो 14 इंच था तो इसमें हम कितना लेंगे, साढ़े चौदह इंच, क्योंकि ऊपर के मार्जिन इसमें हमने ले लिया है। तो साढ़े चौदह इंच यहाँ पे हम निशान लगाएंगे और इसको जो है ऐसा सीधा सीधा, इसमें हम डॉट वोट कुछ नहीं देंगे क्योंकि इस ब्लाउज में डॉट देंगे तो बिगड़ जाएगा। आपकी मर्जी, आप डॉट दे भी सकते हैं और नहीं तो नहीं भी दे सकते हैं, ठीक है। अब उसके बाद आ, कितना देना है, साढ़े सात इंच कमर देना है, ठीक है। तो साढ़े सात इंच और प्लस हम इसमें एक्स्ट्रा डेढ़ इंच रख लेते हैं ताकि कम और ज़्यादा हो तो भी मैनेज हो जाए। अब पैंतीस इंच जो अपर चेस्ट है तो उसमें हमारा आठ पॉइंट पचहत्तर आ रहा है, लेकिन हम यहाँ पे रखेंगे कितना, साढ़े आठ इंच ही रखेंगे, ज़्यादा नहीं रखना है आपको। साढ़े आठ इंच और डेढ़ इंच फिर से मार्जिन हो जाएगा, हाँ। और ये दोनों को हम मिला देंगे ऐसा। उसके बाद यहाँ से इसको आर्म होल देखिए, क्योंकि ये भागेगा, ठीक है, तो इसको ऐसा आपको लेना है इस तरीके से। ये स्लीवलेस है तो इसमें थोड़ा आर्म जो है, आर्म होल छोटा रहेगा तो भी चलेगा। देखिए यहाँ आते आते आठ इंच हो चुका है, ठीक है। यहाँ से हम ऐसा मापेंगे तो ये आठ इंच पूरा है, यानी सोलह इंच आपका आर्म होल निकल कर आ गया परफेक्ट, ओके। इसमें अब बाकी कुछ भी नहीं है, इतना ही है बैक की कटिंग में। तो हम बैक और फ्रंट दोनों कटिंग कर लेंगे। अच्छा एक चीज़ और, और ये वाला जो भाग है उसको हम ऐसा क्रॉस कर देंगे, ऐसा। देखिए ये वाला भाग देखिए ये कट गया है। अब इसको हम ऐसा करके मिलाएंगे, ऐसा कहाँ आता है हमारा, ठीक है। तो ऐसा आएगा एक इंच, और जो भी आएगा उसको हम ऐसा छांट देंगे, ओके। ये हो गया। अब हम गले की निशान लगाएंगे। गला हमारा जितना भी लंबाई रखना है उसके हिसाब से लेना है आपको। तो इसमें हम नौ इंच रखते हैं और इधर पे चार इंच लिया है तो इधर पे भी चार इंच ले लेंगे हम, ऐसा मिला देंगे ऐसा, ठीक है। और इसको ऐसा करके और नॉर्मल शेप दे दीजिए, आपको जो भी शेप देना है उसके हिसाब से आप दे सकते हैं। बस इतना ही है इसमें।
ये हो गया, ठीक है। अब लेकिन हम ये जो बैक पार्ट है वो कटिंग नहीं करेंगे। अब बचे हुए कपड़े को क्या करेंगे, हम अपने साइड घुमाएंगे ऐसा। आप आपके हिसाब से कपड़ा बिछा लेना, मैं सिर्फ बताने के व्यू से ऐसा थोड़ा जल्दी जल्दी मैं बता दे रहा हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। ओके, तो ऐसा हम इसको बिछा लेंगे डबल फोल्ड में ही सेम। देखिए ऐसा रखना है आपको। अच्छे से बैठाने के बाद आपको जो निशान लगाना है इसको मोड़कर और यहाँ से देखिए, ठीक है, ये वाला, और यहाँ पे, और ये निशान भी हम लगा देंगे, और ये निशान भी लगा देंगे, और ये निशान भी लगा देंगे, ठीक है। ये हो गया। अब इसको हम रख देंगे साइड में। वो कि ये वाला जो निशान है ना, इसको थोड़ा और गहराई करना है ऐसा। नेक के निशान लगाना है आपको पहले। नेक कितना, चार इंच, तो चार इंच हम इसमें भी नेक के निशान लगा लेंगे, ठीक है। अब नेक डीप कितना रखना है आपको वो भी ध्यान रखना है। तो हम इसमें छः इंच रख रहे हैं, छः इंच, और इधर पे चार इंच लिए हैं तो इधर पे भी चार इंच। फिर बॉक्स बनाएंगे इसको और ऐसा, और जो भी आपको डीप रखना है उसके हिसाब से रख सकते हैं। हम ऐसा लेंगे, देखिए एकदम ऐसा, इतना। ओके, अब मेन बारी आती है फ्रंट पार्ट कटिंग करने की। तो आपको यहाँ से कितना दस इंच पे निशान लगा लेना है ब्रेस्ट पॉइंट का, दस इंच पे, ठीक है। हो गया ये दस इंच। और इधर से कितना लिए थे हमने, चार इंच, तो चार इंच हो गया। आठ इंच था टोटल, तो इसका आधा चार इंच हो गया। और यहाँ पे जो है आपको साढ़े तीन इंच ही रखना है, साढ़े तीन इंच, ठीक है। अब यहाँ से आप जजमेंट से ले सकते हैं, साढ़े चार इंच भी चलेगा और चार इंच भी चलेगा। अब क्या करना है, इसको इसको मिलाना है, देखिए ऐसा मिलाना है, ओके। और फिर जजमेंट से इसको ऐसा लेना है, ठीक है। ये ये princess cut है। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, पफ जितना ज़्यादा बड़ा चाहिए उसके हिसाब से यहाँ का और यहाँ का गैप आपको ज़्यादा देना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक इंच का गैप रखते हैं फ़िलहाल के लिए, एक इंच हो गया। और एक इंच लेकर यहाँ से यहाँ जाएंगे, कहाँ जाएंगे, यहाँ, यहाँ जाना है, हम्म। और यहाँ आके फिर से और इसको ऐसा ले लेना है, देखिए, ठीक है, ऐसा लेना है, ये ऐसा है। फिर उसके बाद यहाँ से मार्जिन हो जाएगा ये वाला, ऐसा। अब कमर चाहिए हमें साढ़े सात इंच रेडी, ठीक है। तो साढ़े तीन और चार, चार तीन सात, साढ़े सात हो गया। और यहाँ पे डेढ़ इंच एक्स्ट्रा, ओके। पौने नौ इंच चाहिए तो पौने नौ इंच में यहाँ हो गया साढ़े छः इंच, ठीक है। और बच गया कितना, सवा दो इंच, लेकिन यहाँ पे मैंने मार्जिन नहीं लिया है तो यहाँ पे हम ले लेंगे कितना, अढ़ाई इंच और एक इंच, डेढ़ इंच मार्जिन, क्लियर है। अब ये ऐसा आ जाएगा, देखिए ऐसा। और यहाँ पे जो है ये थोड़ा सा बढ़ जाएगा, यानी यहाँ से कटेगा, ठीक है, यहाँ से। ये आर्म होल हम बाद में भी सही कर लेंगे। हाँ, तो इतना कटिंग है इसमें और ये परफेक्ट कटिंग है। और बनाकर हम आपको दिखाएंगे भी, काट लेते हैं पहले, ठीक है। इस तरीके से कटिंग करना है और ऐसा आपको मिलाकर देख भी लेना है। थोड़ा सा बढ़ रहा है तो इसको हम बाद में छांट देंगे, ठीक है। देखिए इसको सिलाई करना बहुत आसान है, हम जानते हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप लोग एक बार ज़रूर देखें, क्योंकि ये पूरा अंडरग्राउंड एंड कवरिंग सिलाई है और इससे क्या होता है कि आपका फिनिशिंग भी बनता है और जल्दी भी बनकर तैयार हो जाता है, ठीक है। ये हमारा मेन पल्ला है, इसको रखेंगे हम साइड में पहले और इसको भी रखेंगे हम साइड में। सबसे पहले हम इसको ज्वाइन कर लेंगे, नीचे से ज्वाइन करना है आपको, ठीक है, ऊपर से नहीं, नीचे से ऐसा ज्वाइन करेंगे हम। देखिए इस तरीके से आपको जो मेन पल्ला है उसको भी ज्वाइन कर लेना है। देखिए मैंने इसको भी ज्वाइन कर दिया है। अब इसमें चाहे तो आप पैड लगा सकते हैं, चाहे तो नहीं भी लगा सकते हैं, ठीक है, आपकी मर्जी के ऊपर है। उसके बाद क्या करना है आपको कि ये अस्तर लेना है और ऐसा उल्टा रखना है। देखिए ये ऐसा रहेगा और ये ऐसा रहेगा। हाँ, उसके बाद हम गले में सिलाई लगाएंगे।
और थोड़ा सा इसको और डीप करके कटिंग कर लेंगे, ठीक है, ऐसा। अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसा रखकर और पहले हम आर्म होल छांट देंगे। आर्म होल कैसा कटिंग करना है, ऐसा रखकर, देखिए ऐसा यहाँ रखकर यहाँ से मिलाकर और कटिंग कर देंगे ऐसा, ठीक है। अब हम इसमें भी सिलाई लगाएंगे। और इसको मार्जिन जो है हम कट करके हटा देंगे। और इधर का भी सिलाई लगाएंगे, देखिए ये वाली सिलाई जो है इसको भी हम लगा देंगे। अब इसको हम पलटी करेंगे, कैसा, देखिए ये वाला जो है इसको ऐसा ले लेना है आपको, ऐसा निकाल देना है बाहर। इधर से भी हाथ डाल के इसको भी ले लेना है आपको, ठीक है, ऐसा हो गया। अब इसको हम खींच देंगे बाहर ऐसा करके, देखिए ऐसा। ये हमारा फ्रंट जो है वो बनकर तैयार हो गया। अब हम सिलाई लगा लेंगे किनारे का। सबसे पहले हम गले की सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे हम जो है दाब की सिलाई लगाएंगे। देखिए उल्टा साइड भी फिनिशिंग हो गया और सीधा साइड भी फिनिशिंग हो गया। अब हम बैक की पार्ट बनाएंगे और बैक की पार्ट बनाने के लिए इसमें भी कुछ करना नहीं है ज़्यादा। देखिए ये वाला ले लेना है और एक कपड़े भी ले लेना है, ठीक है। और इसको रख लेना है ऐसा अपोजिट दोनों साइड, यानी ये हमारा अंदर के भाग है तो इसके लिए ऐसा लेंगे हम। और इसको भी हम इस तरीके से ले लेंगे, ऐसा रखेंगे ताकि ये अंदर चला जाए, और ये ऐसा रखेंगे, ठीक है। और इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है, ध्यान से समझिएगा, ऐसा लेना है। देखिए ये हो गया। अब मार्जिन हम इसको छांट देते हैं पहले। अब यहीं पे हम शोल्डर ज्वाइंट करेंगे और समझिएगा आप कि शोल्डर हम कैसे ज्वाइंट करते हैं। देखिए ये अस्तर वाला भाग है, इसको ऊपर रखना है और इसको ऐसा खोल लेना है, देखिए ऐसा, ठीक है। और ये भी उल्टा रख लेना है इस तरीके से, और ऐसा हम इसमें ज्वाइंट करेंगे, ओके। दूसरा वाला लेंगे, इसको भी हम ऐसा रखेंगे।
फिर से इसको हम ऐसा लेंगे, ऐसा, और इसको भी ऐसा ही करेंगे। यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। और इधर का भी वैसा ही करेंगे। और फिर इसको ऐसा देखिए, ऐसा, ये ऐसा रहेगा, अंदर चला जाएगा। इसको ऐसा हम पलटी करेंगे, देखिए ये देखिए, ये हमारा देखिए पलटी हो गया है। अब हम इस पर सिलाई लगा देंगे किनारे का। ये ब्लाउज रेडी हो गया और मैं हुक का पट्टी नहीं बना रहा हूँ, साइड मार के आपको समझा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। देखिए सबसे पहले मैं पीछे दिखाना चाहूँगा, मैं यहाँ पे स्टेपलर मार दिया हूँ, हुक नहीं लगाया हूँ, आप लोग हुक लगा लेना, ठीक है। और देखिए फिटिंग कैसा है, ज़बरदस्त, यहाँ पे भी परफेक्ट। सबसे पहले क्या दिक्कत आता है लोगों को, ध्यान रखिएगा, मैंने बैग में जो शोल्डर बढ़ाया था एक इंच, वो इसीलिए बढ़ाया था। यहाँ पे जो है ना ये भाग ऊपर उठ जाता है, ये वाला भाग, लेकिन यहाँ पे देखिए बरोबर बैठा हुआ है। जितना यहाँ पे गैप है उतना फ्रंट में यहाँ पे भी गैप है, परफेक्ट हो गया है, ठीक है। और दूसरा मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए अंगुली डालने से भी अंगुली नहीं जाएगा, और यहाँ पे भी रिंकल नहीं है, यहाँ पे भी रिंकल नहीं है, यहाँ पे भी रिंकल नहीं है, और यहाँ पे भी रिंकल नहीं है, कहीं पे भी। सभी जगह से देख लीजिए परफेक्ट फिटिंग आ गया है। और आपके सामने मैंने मेजरमेंट किया है और आपके सामने भी सिलाई भी किया है। हाँ, एक चीज़ ध्यान रखिएगा आप लोग कि अगर आपको शोल्डर इससे भी ऊपर चाहिए तो उसके हिसाब से नेक की चौड़ाई जो है वो कम कटिंग करना, ठीक है। मैंने जैसे आठ इंच कटिंग किया है तो उस जगह पे आप साढ़े सात इंच या सात इंच ही कटिंग करेंगे और उसके हिसाब से शोल्डर पतला करना है तो शोल्डर भी कम रखेंगे तो ये अपने आप ऊपर चला जाएगा और ऊपर हो जाएगा, यानी जैसे किसी को यहाँ पे चाहिए तो यहाँ पे भी हो जाएगा, ठीक है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा और कंप्लीट जानकारी आपको मिल गई होगी, जहाँ भी जो भी डाउट था वो आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।